So hey guys, welcome back to our another new vlog video. और आज के इस ब्लॉग में हम लोग पहुंच चुके हैं मुंबई। और जैसे ही हमने अपने गाड़ी का बैग खोला तो पानी की बोतलें ऐसे गिरी थी, वो बता रही थी कि किस तरीके का ट्रैफिक था। फिर हमने अपना लगेज लिया और हमने किया अपने रूम में चेक इन। और ये पानी की बोतलें इतनी सारी एक साथ बिखरी हुई है, ये आवाज़ भी कर रही थी जब हम लोग बैठे थे तब। फिर हम लोग आ गए रूम में और यहाँ पे हमारा रूम बहुत ही शानदार था, तो हम इस शानदार रूम के लिए जश्न मना रहे थे हम और बिज्जू। फिर बिज्जू ने अपने लिए खाना ऑर्डर किया, उसने फ़ोन किया और अपनी जितनी सारी फरमाइशें थी वो होटल वाले को बता दिया, जिसमें से उसके कुछ ख्वाहिशें पूरी नहीं हो पाई क्योंकि वो मेनू में ही नहीं था, क्योंकि इसने कुछ ऐसा ही ऑर्डर किया होगा। फिर हमारे पास था कुछ पेंडिंग सा काम, तो मैं सोच रही थी कि थोड़ा सा रेस्ट करने से पहले क्यों ना मैं अपना थोड़ा वो जो काम पेंडिंग है वो काम कर लूँ। फिर हमने जो पेंडिंग हमारा काम था वो काम कंप्लीट किया और उसके बाद हमने थोड़ा सा रेस्ट किया। फिर हम लोग उठे, रेडी हुए और रेडी होके हम लोग निकल रहे हैं एक मीटिंग के लिए। सो मैं और बिज्जू हम दोनों ही तैयार हो गए और मिरर में हम लोगों ने अपना आउटफिट देखा और कॉरिडोर को देख के ऐसा बिज्जू का आइडिया था कि क्यों ना थोड़ा फ़न किया जाए, तो हम लोगों ने ऐसे फ़न फ़न में ही ऐसे स्लोमो टाइप का कभी कुछ कभी कुछ ऐसे वीडियो बना लिया। और क्योंकि हमारे पास 2-3 मिनट का टाइम था, हमारा लगेज ऑलरेडी, लगेज नहीं, जो हमारा बैग वैग था वो ऑलरेडी नीचे चला गया था। फिर यहाँ से हम लोगों ने अपनी डेस्टिनेशन जो हमारी मीटिंग थी उसके लिए निकले। तो हमने क्या करा, अपने बालों को उलझा लिया सुलझाने के बदले, जबकि हमको सुलझाना था। और ये हम लोग निकल गए हैं। और यहाँ पे ना बिज्जू के लिए as a like first time था मुंबई, मैं तो ऑलरेडी जा चुकी हूँ तो मेरे लिए ठीक था, बट जो फर्स्ट टाइम वाली एक्साइटमेंट होती है वो बहुत ही अलग होती है। फिर एक छोटा सा मीटअप था बिज्जू का उस टेरेंस के साथ, तो उसने उसको कंप्लीट किया। और उसके बाद अभी ना हम लोग अपना काम वाम कंप्लीट करने के बाद, जैसे हमारा मीटिंग वगैरह था वो कंप्लीट करने के बाद हम लोगों ने प्लान किया कि हम लोग जाएंगे बीच पे, तो बीच पे जाने के रास्ते में ही ना, एज you know कि तब गणेश चतुर्दशी था, 1-2 दिन बीत चुका है उसके, तो गणेश चतुर्दशी था। तो मुंबई वगैरह में ना गणेश चतुर्दशी बहुत अच्छे से सेलिब्रेट किया जाता है। तो वहाँ पे हर जगह जगह पर आप देखेंगे तो ऐसे गणेश जी का पूजा, गणेश जी का विसर्जन, गणेश जी की यात्रा हर जगह जगह पे निकल रही है, जो कि बहुत ही अच्छा है। ऐसे मुंबई को ना चार चांद लगा रही थी। तो हम लोगों ने बहुत मज़े किए वहाँ पे। और हम लोग निकल चुके हैं ऐसे हमारा प्लान हुआ कि क्यों ना थोड़ा सा बीच भी घूम के आए, तो हम लोग बीच के लिए निकल रहे थे। फिर भी ना रास्ते में इतनी ट्रैफिक हो रही थी गणेश यात्रा के लिए, बहुत ट्रैफिक था यहाँ पे, बट मज़ा भी आ रहा था उतना ही ज़्यादा, क्योंकि वो जो देखने में जो आनंद आता है ना, बहुत शानदार था, वो जो देखने में बहुत मज़ा आ रहा था। सो फाइनली हम लोग पहुँच गए बीच पे, और बीच पे पहुँचने के बाद हमने की थोड़ी सी हॉर्स राइडिंग। मुझे बहुत डर लग रहा था और पहली बार था मेरे लिए, मैंने इससे पहले हॉर्स राइडिंग नहीं करी थी और मुझे डर लग रहा था। उस दिन पता नहीं कैसे मेरे मन में आ गया और मैं चली भी गई। उसके बाद ये जो बीच था जहाँ पे हमने हॉर्स राइडिंग करी थी वो था वर्सोवा बीच। इसके बाद हम लोग जा रहे थे मरीन लाइन, और ये है मरीन लाइन, ये है मुंबई की असली खूबसूरती। जो मुंबई से हैं या फिर जो मुंबई से बाहर रहते हैं वो ज़रूर जाए, एक बार ज़रूर जा कर के वहाँ पे विज़िट करें। फिर हमारा प्लान था हम लोग वहीं पे ओबराय में ही रुके, तो हम लोग ना ऐसे मरीन लाइन से ओबराय जो होटल है वो बहुत ही क्लियरली बहुत ही अच्छे से दिख जाता है। तो हम लोग इसमें ना हमारा जो रूम था हमने उसको आइडेंटिफाई कर रहे थे, उसको देख रहे थे। और उसके बाद हम लोगों ने थोड़ा सा बीच पे ही बहुत सारा मस्ती करा हमने और बिज्जू ने। बिज्जू ने पता नहीं कौन से गाने पे डांस करी, अब तो मैं भूल भी गई उस चीज़ को कि कौन सा गाना था। इसके बाद हमने वहाँ पे बहुत सारा मस्ती करा, बैठे वहाँ पे, बहुत मज़ा आया हम लोगों को वहाँ पे। और अभी जो इवनिंग का टाइम था ना, बहुत सारे लोग वहाँ पे आते हैं घूमने के लिए, बहुत सारे लोग आते हैं और बहुत मज़ा। यहाँ पे इतनी ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, ऐसा लग रहा था कि साल दो साल तो रुक ही जाओ उधर ही, मरीन लाइन पे ही रुक जाओ, वहीं पे अपना घर बना लो और रुक जाओ। लेकिन क्या बोले, अपने जज्बातों को काबू करते हुए हम लोगों ने वहाँ पे अपना एक अच्छा मोमेंट स्पेंड किया और फिर से हम लोग निकल गए अपने नेक्स्ट काम पे ध्यान देने के लिए। सो आज का हमारा ब्लॉग यही ख़त्म होता है। Bye guys.